Hello students, today we will study lesson number 11, Clean Me, Healthy Me. Clean me means मैं स्वच्छ हूँ, healthy me means तभी मैं स्वस्थ हूँ, स्वच्छ मैं स्वस्थ मैं। तो ठीक है चिल्ड्रन, हेल्दी रहने के लिए आपको क्लीन रहना बहुत ज़रूरी है। अगर आप साफ़ हैं तो आप स्वस्थ रहेंगे। गेट सेट फटाफट वाली एक्टिविटी है। Lata is preparing a chart on a clean me. Can you help her complete the chart? I wash my hands after, किस चीज़ के बाद आप हाथ धोते हो? ईटिंग, कफिंग, कफिंग होता है खांसना, खाने के बाद और खांसने के बाद मैं हाथ धोता हूँ। प्लेइंग, खेलने के बाद। टचिंग पेट्स, पेट्स को छूने के बाद हमें हाथ धोने चाहिए। Washing our hands after activities such as eating and playing keeps us healthy. हमारे जब भी हम किसी चीज़ को छूते हैं उसके बाद हमारे हाथ गंदे हो जाते हैं, तो उनके बाद हमें हाथ धोना चाहिए, जिससे कि आपकी हेल्थ पे कोई गलत असर ना पड़े। क्योंकि चिल्ड्रन, हाथ से ही हम चीज़ें छूते हैं और हाथ से ही हम उन्हें फिर पकड़ लेते हैं और उन्हें खाते भी हम हाथ से ही हैं, तो हो सकता है वो गंदगी हमारे अंदर चली जाए। तो फर्स्ट इसमें हमारे यहाँ डिस्क्राइब किया गया है हाइजीन। हाइजीन का मतलब होता है स्वच्छता। हाइजीन का मीनिंग होता है स्वच्छता। स्वच्छता माने सफाई। क्या आप अपनी सफाई रखते हैं? Hygiene means developing habits of cleanliness and good health. Hygiene यानी स्वच्छता का मतलब होता है वो आदतें जिससे आप साफ रहो और आपकी हेल्थ अच्छी रहे, आपका स्वास्थ्य ठीक रहे। So we must keep ourselves clean. इसीलिए हमें खुद को साफ रखना चाहिए। चलो, हर कोई हाइजीन मेंटेन करना चाहता है। अब आपने कोरोना पीरियड में तो ये देख ही लिया है कि हाइजीन कितना ज़रूरी है। आपको कुछ भी छूने के बाद हैंड वॉश करने हैं, तभी आप अपनी बॉडी के अदर पार्ट्स को टच करो। We work, play and do many things throughout the day. हम पूरे दिन काम करते हैं, खेलते हैं, मार्केट जाते हैं, घर में आते हैं, स्कूल जाते हैं, तो बहुत सारी चीज़ें हम पूरे दिन भर में करते हैं। We come in contact with lot of germs. कई सारे कीटाणुओं के टच में हम आते हैं। हमें नहीं पता कहाँ क्या चीज़ है, कहाँ क्या गंदा है, कहाँ जर्म्स हैं, लेकिन हम टच करते रहते हैं। हम अपने हाथ से बहुत सारी एक्टिविटीज़ करते हैं और हम चीज़ों को टच करते हैं। If we are not careful, these germs can cause many disease. अगर हमने ध्यान नहीं दिया या हमने टाइमली हैंड वॉश नहीं किया तो इन जर्म्स से हमें बहुत सारी बीमारियां हो जाएंगी। जर्म्स, अब ये जर्म्स होते क्या हैं? Germs are living things that are too small to be things. Germs भी जीवित होते हैं, मरे हुए नहीं होते। They are not dead, they are living things. पर वो इतने स्मॉल होते हैं कि वो दिख भी नहीं पाते हैं।
मीन्स अगर आप अपना हाथ देखोगे, आप कहोगे मम्मी मेरे हाथ तो साफ है, हैंड वॉश की क्या ज़रूरत है, लेकिन उस समय भी आपके हाथ में थाउजेंड जर्म्स होंगे जो कि चाह रहे होंगे कि वो आपकी बॉडी के अंदर कैसे एंटर करें। अगर आपने हैंड वॉश नहीं करा, उनसे ही फूड खा लिया, तो वो आपकी बॉडी में एंटर होके आपको बीमार कर देंगे। Scientists use microscope to see these germs. Germs को देखने के लिए साइंटिस्ट भी माइक्रोस्कोप यूज़ करते हैं। M I C R O, micro means small, scope S C O P E, microscope. Microscope is an instrument through which you can see small germs. Do you know what a microscope is? आपको पता है माइक्रोस्कोप क्या होता है? A microscope is an instrument through which very small things which otherwise can not be seen appear many times bigger. जो चीज़ें दिख नहीं पाती हैं वो माइक्रोस्कोप के अंदर बहुत बड़ी दिख जाती हैं। अगर अपना हाथ माइक्रोस्कोप के अंदर नीचे रखोगे ना तो आपको दिखेगा अरे मेरे हाथ में तो इतने सारे जर्म्स हैं, देखने में तो मेरा हाथ बहुत क्लीन लग रहा है। तो माइक्रोस्कोप कुछ इस तरीके का होता है। कीपिंग क्लीन, अपनी बॉडी को साफ रखना। Each part of our body needs to be clean thoroughly. क्या आप नहाते हो? नहाते समय आप इन बातों का ध्यान रखते हो? क्या आप अपनी बॉडी के हर पार्ट को क्लीन रखते हो? अब देखते हैं बॉडी पार्ट, एक लिस्ट जिसमें बॉडी पार्ट्स हैं, उन्हें कैसे साफ रखना चाहिए और किस चीज़ से साफ रखना चाहिए। तो सबसे पहले हम बात करेंगे windows to the world are eyes. Eyes को कैसे वॉश करेंगे? आइज़ को रगड़ेंगे नहीं, उन्हें gently splash water on them, उन पर धीरे धीरे पानी के झपक्के मारेंगे, स्प्लैश करेंगे। Dry them with wet towel, उनको धीरे धीरे क्लीन टॉवल से पोंछ के सुखाएंगे। और उनके हमें वॉश करने के लिए, उनको क्लीन करने के लिए हमें क्या चाहिए? हमें चाहिए साफ़ पानी और साफ़ तौलिया। ओके, शैम्पू वैम्पू तो करते नहीं ना आइज़ में। <laughs> ठीक है, नेक्स्ट है ईयर्स। ईयर्स होते हैं हमारे कान। कानों को कैसे साफ रखेंगे? Clean them with soft cotton buds. उनको सॉफ्ट कॉटन बड्स से ही साफ करेंगे। कॉटन बड्स क्या होती है? आपने देखा कोई ईयर बड्स आती है ना वो। Do not clean them with a match stick और अ हेयर पिन। उसमें मैच स्टिक और हेयर पिन बिल्कुल मत डाल देना कान में। कान बहुत डेलिकेट ऑर्गन होती है, उसमें हमें हेयर पिन और मैच स्टिक नहीं डालनी चाहिए। अब ये बताते हैं हमें किन चीज़ों को यूज़ करना चाहिए। हम यूज़ कर ईयरबड को और सॉफ्ट क्लॉथ को क्लीन करने के लिए। ईयर, नोज़, ठीक है, अब नोज़ पे आते हैं। Clean it every day while bathing. जब आप नहाते हो ना तो अपनी नोज़ी भी क्लीन कर लिया करो। Do not pick your nose, और अपनी नोज़ी को पिक नहीं करना चाहिए, अपनी नोज़ी में फिंगर नहीं डालनी चाहिए, bad habit. Okay, so how to clean it with a soft towel and water. Water से आप नोज़ी क्लीन करो और सॉफ्ट टॉवल से उसको पोंछ लो अच्छे से। Tongue, tongue is use for taste but clean it daily. इसको भी बहुत, अ, सफाई की ज़रूरत है। कैसे ज़रूरत है सफाई की? हम इसे टंग क्लीनर से क्लीन करते हैं। पतंजलि का टंग क्लीनर बहुत अच्छा है बच्चों के लिए, आप वो यूज़ करके देखना।
और इसको किस प्रोडक्ट से यूज़ करते हैं? टंग क्लीनर से। Teeth, very very important part of a body. Brush them gently twice a day. बेटा दो ही बार उसको ब्रश करेंगे, एक बार में काम नहीं चलता है। सुबह और शाम ब्रश करना ज़रूरी है। Do not neglect the sides, और याद रखिए आगे आगे फ्रंट टीथ पे नहीं करेंगे, पीछे वाले जॉज वाले एरिया में भी करेंगे। विजिट your dentist regularly, और अपने दांतों को डेंटिस्ट को दिखाते रहना चाहिए। डेंटिस्ट वो डॉक्टर होते हैं जो दांतों का ट्रीटमेंट करते हैं, उनको भी दिखाते रहना चाहिए कहीं आपके माउथ में कैविटी तो नहीं है। Rinse your mouth after each meal, और हर बार जब भी आप कुछ खाते हो आपको कुल्ला करना चाहिए, पानी मुंह में गार्गल कर लेकर गार्गल करके थूक देना चाहिए। इन किस चीज़ों से यूज़ करते हैं? टूथपेस्ट से यूज़ करते हैं दांतों को, टूथब्रश से यूज़ करते हैं और वाटर से यूज़ करते हैं। ये सब चार्ट जो है आपका फिल इन the blank में आ सकता है, ट्रू फॉल्स में आ सकता है, सो इसको बहुत ध्यान से सुनेंगे। स्किन, स्किन को हम कैसे साफ करते हैं? आप नहाते हो ना daily? Bath every day, wear clean cloth, साफ कपड़े पहनो और रोज़ नहाओ, सोप यूज़ करो और क्लीन टॉवल से पोंछो अपनी स्किन को। हेयर, गर्ल्स के लिए हेयर बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, बॉयज़ के लिए भी होते हैं, लेकिन गर्ल्स के थोड़े अच्छे अच्छे बड़े बड़े बाल होते हैं। तो wash your hair with good shampoo, एक अच्छा शैम्पू यूज़ करना चाहिए। ऑयल your hair, और हमेशा अपने बालों में तेल ज़रूर डालना चाहिए, चाहे आप हेयर वॉश से पहले तेल डालो। Comb your hair every day, रोज़ अपने बालों को कॉम करो। आप तो बहुत अच्छे अच्छे हेयर स्टाइल बनाते ही हो, ठीक है। अब इन्हें किन चीज़ों से यूज़ करते हैं? शैम्पू से वॉश करते हैं, हेयर ऑयल यूज़ करते हैं और कॉम से हम इन्हें साफ रखते हैं। ओके चिल्ड्रन, सो ये जो चार्ट था इसको आप बहुत अच्छे से रिवाइज कर लेना क्योंकि इसमें से बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं। नेक्स्ट आता है अदर गुड हैबिट्स, और क्या क्या अच्छी बातें होती हैं। Wash your hands before and after eating anything, खाने से पहले और खाने के बाद हमेशा हाथ धोएं। Trim your nails and keep them clean, अपने नाखूनों को हमेशा साफ रखो, उनको ट्रिम करते रहो। संडे के संडे रूल बना लो, हेयर वॉश करना है, हैंड्स के नेल ट्रिम करने हैं, फीट के नेल ट्रिम करने हैं, ठीक है, और हेयर ट्रिमिंग करानी है। संडे के संडे का रूल बना लो। Do not share your toothbrush, comb और टॉवल विद अदर्स। याद रखना ये तीन बातें। अपना टूथब्रश किसी से शेयर नहीं करते हैं, अपना कॉम्ब, अपना कंघा भी किसी से शेयर नहीं करते हैं और अपना टॉवल भी किसी से शेयर नहीं करते हैं, not even with the family members. Sit, stand, walk and work in the correct posture. Posture क्या होता है? पोस्चर होता है बैठने का तरीका। आप देखो ये खड़े होने का करेक्ट तरीका है, ये बैठने का करेक्ट तरीका है और चलने का करेक्ट तरीका है और ये देखो वर्क करने का भी करेक्ट तरीका है। तो हमें सीधे बैठकर ही, करेक्ट पोस्चर में बैठकर ही, खड़े होकर ही काम करना चाहिए। एक्सरसाइज डेली, अपनी बॉडी का, अपनी बॉडी को फिट और एक्टिव रखने के लिए आपको डेली एक्सरसाइज करनी चाहिए। कौन सी एक्सरसाइज? Physical exercise.
Start your day with exercise, morning exercise, और इवनिंग में भी टाइम मिलने मिलने पर आप एक्सरसाइज ज़रूर करो। तो बच्चों ये था हमारा chapter. I hope you have understood. चलो कुछ एक्टिविटी आपको ये करा देती हूँ। Fun to learn. I am too small to be seen. They are germs. You can use me to clean your tongue. I am a tongue cleaner. T O N G U E C L E A N E R. You use me to clean your ears. I am a earbud. N होना चाहिए. I am a an earbud. Cotton bud होगा शायद. C O T T O N cotton B U D bud. You use me to clean your skin. I am a soap. You use me to clean your hair. I am a shampoo. S H A M P O O shampoo. Rewrite these sentences replacing the underlined word with the correct one. Underlined word जो है वो गलत है, उसको चेंज करके दूसरे से करेंगे। I wash my hair regularly with a shampoo. I wash my eyes with water. I visit a dentist for my teeth. I clean my tongue with a tongue cleaner. T O N G U E tongue cleaner. I use a nail cutter to trim my nails. Children, this was the chapter. I hope you have understood. Don't forget to like my video and share my video more with your friends. Thank you.